Hello all of you guys, welcome to my YouTube channel study material A to Z. Guys आपके जो कि नेवी एमआर के ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा कमेंट और जो सबसे ज़्यादा जो कमेंट आपका देखा गया और बिल्कुल आपका कमेंट बनता है, क्योंकि भाई डॉक्यूमेंट इतने ज़्यादा हैं कि आपको जो इतने तैयार करने में समय लगेगा। तो मैं भी ये जो कि आपको नाइट को वीडियो प्रोवाइड करवा देता, लेकिन दोस्तों मुझे जो कि थोड़ा सा काम हो गया था, लेकिन फाइनली आपको डॉक्यूमेंट के बारे में पूर्णतः कंप्लीट जानकारी दे दूंगा। लेकिन एक चीज़ बोलूँगा कि भाई वीडियो लंबा हो जाएगा, थोड़ा वीडियो लंबा होगा, लेकिन हम प्रोसेस थोड़ी जल्दी मैं आपको बता दूंगा। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप वीडियो को जो फिर से जो वॉच कर लेना, ठीक है उसको। और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट होंगे सारे मैं आपको डिटेल से बता दूंगा। और आप अभी से लग जाइएगा भाई, जितने भी कैंडिडेट हैं अभी से तैयारी करने लग जाइए, क्योंकि डॉक्यूमेंट काफ़ी ज़्यादा हैं और आपको तैयार करवाने पड़ेंगे। और मुझे पता है कि किसी भी कैंडिडेट ने तैयार नहीं करवाए होंगे पहले। तो दोस्तों आपके लिए यहाँ पे जो कि वीडियो लेके आ चुका हूँ डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग। यहाँ पे देखिए ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, आपने जो इम्पोर्टेंट था वो पढ़ लिया होगा। यहाँ पे देख लीजिए आप जो भी इंस्ट्रक्शन थे, लेकिन यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है वो थोड़ा सा जो आपका प्रॉब्लम रहता है, क्योंकि यार खुद समझ नहीं सकते, जो पहली बार कैंडिडेट दे रहे हैं तो उनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे जितने भी डॉक्यूमेंट है डिटेल से बात करेंगे। तो जो भी कैंडिडेट नहीं है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। और एक चीज़ और दोस्तों, आप देखिए मैं कुछ डॉक्यूमेंट होंगे वो Telegram पे डाल दूंगा, तो आप Telegram से ले लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि जैसे पुलिस वेरिफिकेशन हो गया तो मैं आपको कुछ दिखा दूंगा और आप थोड़ा सा वहां से देखकर अपना जो भर लेना। जैसे character certificate हो गया, character certificate का एक वीडियो जो है मैंने बनाया था कम से कम दो तीन साल पहले, वो वीडियो आज भी चल रहा है, क्योंकि उसके अंदर मैंने इतना खोल कर बताया है कि character certificate के बारे में, जो कि जो आप भी देख सकते हैं। अगर आपके कोई भी, अगर फिर भी मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा कि आपके सारे डाउट क्लियर किए जाएं। तो दोस्तों यहाँ पे जो कि आपके डॉक्यूमेंट की रिगार्डिंग चलिए हम बात करते हैं। तो डॉक्यूमेंट यहाँ पे देखिएगा, डॉक्यूमेंट आपका दिया गया है, लेकिन यहाँ पे जो ये तो नॉर्मली है। अगर आपके पास जो मैट्रिक और ट्वेल्थ जो आपके पास मार्कशीट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, आपको सिक्स कॉपी यहाँ पे लेनी है, ठीक है। सिक्स कॉपी आपको निकलवा लेनी है, वो तैयार करनी है। पुलिस वेरिफिकेशन, पुलिस वेरिफिकेशन आपका होना चाहिए, जो कि आपका एक, देखिए एक बार मैं आपको यहाँ पे जो यहाँ पे दिया गया है वो दिखा देता हूँ। देखिए ये है पुलिस वेरिफिकेशन, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं पुलिस वेरिफिकेशन। और एक जो मैं भरा हुआ जो प्रीवियस कैंडिडेट थे उनका मैं दिखा देता हूँ पुलिस वेरिफिकेशन, जिससे आपको जो ये लगेगा कि यार कुछ नहीं है, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, चलिए सॉरी मैं टाइम लग।
तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको देख लीजिए आप, ये जो कि भरा हुआ है प्रीवियस कैंडिडेट थे जो कि यहाँ पे भरा हुआ है और उन्होंने शेयर किया था, तो आप उसको देख लेना। मैं ये Telegram पे जो कि आपको पिन कर दूंगा, तो वहाँ से आप Telegram से इसको देख लेना अच्छे से, फिर आप भर देना। शायद ये इसी का है पुलिस वेरिफिकेशन जो कि नेवी का है, देखिए नेवी का है, यहाँ पे देख सकते हैं। Airforce में भी लगता है लेकिन ज़्यादा अनिवार्य नहीं होता है Airforce में, लेकिन नेवी में तो जो ये स्पष्ट मेंशन किया गया है कि आपको ले जाना ही पड़ेगा पुलिस वेरिफिकेशन। तो इस प्रकार का ये सर्टिफिकेट है, आप इसको अच्छे से देख लेना। चलिए नाउ नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए भाई, आप रिस्क मत लेना कि वीडियो बीच में ही आप छोड़कर चले जाएं और आपको समझ में ना आए आगे, तो आपको ऐसा नहीं करना। आप वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिए, आपका कुछ नहीं जाएगा और 10 मिनट का टाइम लगेगा। आप अच्छे से समझकर डॉक्यूमेंट तैयार करना, ठीक है। और जिस भी कैंडिडेट ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो भी जानकारी होगी आपका जितना सहयोग होगा उतना मैं करने की कोशिश करूँगा। और फिर भी आपकी कोई क्वेरी रह जाती है, मुझे पता है, क्योंकि यार इंसान है, इंसान के हर एक टाइप की क्वेरी आती है, तो आप कोई भी क्वेरी रहती है तो आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर देना, ठीक है। नंबर मैंने, चलिए नंबर मैंने मेंशन कर दूंगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से ले लेना, ओके। यहाँ पे देखिए character certificate को लेकर यहाँ पे देखिएगा सबसे ज़्यादा इस पे क्वेश्चन बनता है character certificate का, और आपको character certificate मतलब चरित्र प्रमाण पत्र। तो यहाँ पे तीन चार चीज़ें यहाँ पे बोली गई है, लेकिन आप अलग अलग पर्सन पूछोगे मुझे पता है। देखिए यहाँ पे गैजेट ऑफिसर का सिग्नेचर, पंचायत ऑफिसर जो होते हैं, सरपंच का आप सिग्नेचर करा सकते हैं, हेडमास्टर ऑफ योर कॉलेज, आप कॉलेज का जो हेडमास्टर होता है उससे भी आप करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपकी जो कम से कम आपको जो स्कूल छोड़े हुए 2-3 साल का जो कि एक मैटर रहता है, लेकिन अब की बार यार ये मेंशन नहीं किया, तो आप करा सकते हैं हेडमास्टर का भी, ठीक है। और उस वीडियो को भी वॉच कर लीजिए। चलिए मैं आपके लिए मेहनत कर दूंगा। एक तो मेरा पुलिस वेरिफिकेशन का वीडियो डाला हुआ है और एक character certificate को लेकर, ठीक है, और एक एनसीसी सर्टिफिकेट को लेकर, वो तीन वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका जो कि मैं आपको दे दूंगा और व्हाट्सएप ग्रुप पर भी मैं सेंड कर दूंगा, तो उनको आप अच्छे से एक बार देख लीजिए जिससे आपके कोई भी क्वेरी ना रहे, ठीक है। उसके बाद आपको जो है आपका एक कंसेंट फॉर्म है, ये आपका नीचे दिया गया है, मैं आपको दिखा दूंगा। उसके बाद नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जो आपका पेरेंट्स, जो आपके माता पिता के लिए ये जो ऑब्जेक्शन आप जो एमआर ज्वाइन करते हैं तो किसी प्रकार का रिस्क आपको ये उनको एक फॉर्म होता है, वो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट फॉर्म होता है, उसको आपको भरना है, ठीक है। उसके बाद आता है एनसीसी सर्टिफिकेट। एनसीसी सर्टिफिकेट के लिए अलग अलग नंबर दिए गए हैं, ठीक है। ओरिजिनल आपको ये ले जाना होता है आपको एनसीसी सर्टिफिकेट। अगर के आपके पास ए बी सी, तो उसका भी मैंने अलग से वीडियो दिया है, तो उसको भी मैं पिन कर दूंगा, वहां से देख लेना। पैन कार्ड, पैन कार्ड जिनका बन गया वो तो ठीक है पैन कार्ड आप, और अगर नहीं बना है तो आप बनवा सकते हैं पैन कार्ड। अगर जिनके पैन कार्ड नहीं बन रहा है तो, और आपका पैन कार्ड मान लो कि आपने बनवाया और आपका नहीं मतलब बना उस टाइम पे, टाइम सॉरी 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 भाई यार, जुकाम हो रही है थोड़ा सा, तो इसलिए मेंटेन नहीं हो रहा है। उसके बाद देखिए आपका पैन कार्ड की बात करें तो पैन कार्ड दोस्तों आपको अगर बन जाता है तो ठीक है, अगर नहीं बनता है तो आप उसकी जो आपने बनवाया है ना उसकी सिक्स फोटो कॉपी ले जाना, सिक्स फोटो कॉपी, ठीक है। उसके बाद जो आपका आता है आपके माता पिता की फोटो, जो जॉइंट फोटो, देखिए इसके बारे में बहुत ज़्यादा कैंडिडेट पूछते हैं, तो इसमें आपके यहाँ पे मान लो आपके फादर होंगे और यहाँ पे आपके मम्मी होंगे, तो इनका जॉइंट फोटो आपको निकलवाना है, इनका जॉइंट फोटो आपको करवाना है, ठीक है। और आपकी खुद की फोटो देखिए, आप एक सिंपल फोटो करवाना कि आप कुछ ऐसे वैसे अपनी फोटो जो पंद्रह फोटो आपको करवाना है, ठीक है। उसके बाद जो आपका आता है वो सेल्फ जो डिक्लेरेशन फॉर्म होता है, ये तो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और अंडर, और ये जो आपका है अंडर एज वाला है तो उसको भी आपको देखना है थोड़ा सा कि अंडर अट्ठारह ईयर्स ऑफ एज, ठीक है। तो उसके बाद जो आपका आता है बाय सिग्नेचर, आपको उसका सिग्नेचर करवाना है। और यहाँ पे देखिएगा you are advise voter ID card, और अगर आप एपिक जो कि आपके पास अगर आप योग्य हो, ठीक है, एप्लीकेबल हो, तो आप जो इसको वोटर आईडी कार्ड ले जाना, अगर नहीं भी है तो आप आधार कार्ड कॉपी ले जाना, ये भी ले जाना है अगर है तो, ठीक है, दोनों ले जाना है, आधार कार्ड को भी ले जाना है और इसको भी सिक्स कॉपी आपको ले जानी है, ठीक है। उसके बाद आपको अपने माता पिता के जो पेरेंट्स हैं उनके भी सिक्स कॉपी आपको आधार कार्ड की ले जानी है, ठीक है। ये जो कि आपका जानकारी था, ये आपका मेन डॉक्यूमेंट है। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट, जो कि आपका बिल्कुल टाइम यहाँ पे बिल्कुल नहीं लूँगा भाई आपका, आप अभी से लग जाइए बस डॉक्यूमेंट। ये तो हो गया आपका पुलिस वेरिफिकेशन, ठीक है। ये हो गया आपका character certificate, इसको फिलअप करना है कैसे जो कि, और ये हो गया आपका पेरेंटल फॉर्म, इसमें आपको कुछ लिखना ही नहीं है, थोड़ा सा नॉर्मल है एकदम, कुछ नहीं है इसमें तो। उसके बाद जो आता है वो आता है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, तो ये है आपका सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। उसके बाद है ये अंडरटेकिंग वाला, ये तो एकदम नॉर्मल है, देख लीजिए कुछ भी नहीं है इसके अंदर तो, इसके अंदर तो एकदम नॉर्मली है आपका, जो कि ये आपके फॉर्म है, ठीक है। अंडरटेकिंग वाला जो कि मैंने आपको बताया नहीं था ना, तो ये आपके ये फॉर्म है, आप जो इनको आपको फिलअप करना है, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको जानकारी जो कि, जो कि पसंद आई है। अगर दोस्तों जो भी कैंडिडेट वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा भाई, आपके लिए बहुत ही बेहतरीन जानकारी जो कि लेकर आया था। अब एक बार और मैं आपको character certificate का भी थोड़ा सा सीन दिखा देता हूं, फिर वीडियो को एंड करते हैं भाई, ठीक है। देखिए इस प्रकार का character certificate जो भी आप बनवा सकते हैं, यहाँ पे देखिएगा इस प्रकार के भी कैंडिडेट जो कि लेकर गए थे तो चल गया था, ठीक है। और यहाँ पे प्रधानाचार्य का यहाँ पे सिग्नेचर करवाया गया था।
तो ये है दोस्तों आपका character certificate आपके सामने है और इसको भी डाल दूंगा अगर आप जो कि, लेकिन उसको आपको जो फॉर्म में दिया गया है आप वही फिलअप कर लेना, कुछ भी इसमें हार्ड नहीं होता। जो सिग्नेचर वाला जो पंगा होता है ना वही होता है। तो सिग्नेचर वाला आप कोई भी गैजेट ऑफिसर, सरपंच, ये चीज़ आपको मेंशन की गई है ना, सरपंच, हेडमास्टर, तो उन्हीं का आप करवा लेना जिससे आपको कोई दिक्कत ही ना आए। अब आपको ये पूछने की जरूरत नहीं है कि आप ब्लॉक में वहाँ पर वो आपके अलग अलग सवाल तो आएंगे मुझे पता है, लेकिन आपको जो दिया गया है ना आप वो करवा लेना जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आपको जो कि जानकारी जो कि कम्प्लीटली मैंने मेंशन कर दी है, लेकिन फिर भी रह जाता है तो भी आप जो मुझे व्हाट्सअप कर देना, मैं आपको रिप्लाई करता हूँ, हर एक कैंडिडेट का रिप्लाई करता हूँ। लेकिन आप 48 घंटे का थोड़ा सा वेट कर लेना बस, 48 घंटा तो मैं नहीं लेता, लेकिन आपका मैं चेक कर लूँगा क्योंकि यार टाइम थोड़ा सा मेरे पास भी कम है, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।